तो तुम लोग पूछ रहे थे कि सेब का origin
कैसे हुआ?
कैसे हुआ, कब हुआ। वो सुना होगा तुमने एडम और ईव, क्या सुना है, कहानी सुनी हो?
हाँ, कि एडम एंड ईव पहले ह्यूमंस थे अर्थ में, एंड उनको बेसिकली सब कुछ करने की छूट थी एक्सेप्ट एक चीज़, वो था एक सेब के पेड़ से सेब खाना।
हम्म हम्म हम्म।
वो उनको मना था।
लेकिन ईव ने क्या किया?
वो चीज़ की उसने,
वही चीज किया जिस चीज के लिए आदमी को मना किया जाता है, आदमी वही करता है।
वही करता।
तो एडम और ईव जो था वो अगर थोड़ा देखा जाए तो लगभग 7.5 लाख साल पुराना माना यह जाता है कि जो पृथ्वी में सबसे पहले जो मानव आए हैं तो एडम और ईव थे वो। और वहीं से पूरी, चाहे वो अमेरिका है, चाहे वो अफगानिस्तान है, चाहे वो हिंदुस्तान है, चाहे कोई भी है, वही जनरेशन आगे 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 चले। तो यानी कि 7.5 लाख वर्ष पहले सेब था। तो ये तो कहानियों में है, लेकिन अगर हम एक एक्चुअल में देखें तो आज से लगभग 3700 साल पहले सबसे पहले जो origin माना जाता है वो माना जाता है कजाकिस्तान में। और कजाकिस्तान की राजधानी क्या है? आल्मा आता। आल्मा आता का मतलब होता है फुल ऑफ apples, यानी कि आल्मा आता के आसपास जितने भी फॉरेस्ट थे वो सारे सेब के फॉरेस्ट थे। तो 3500 साल पहले कजाकिस्तान से ग्रीक्स, रोमन्स, मतलब वो गए होंगे वहां पर, तो वो लोग वहां से सेब के कुछ बीज और कुछ पौधे अपने यूरोप में ले गए। मतलब यूरोप में सेब का पहुंचा आज से 3500 साल पहले। लेकिन वो जो सेब था वो टेक्नोलॉजी के अगर उससे देखा जाए तो वो वैसा नहीं था जो आज की डेट में सेब है। तो खट्टे थे, लेकिन वो कुकिंग में यूज़ करते थे, जैसे हम लोग आज बहुत सी चीज़ें जंगली चीज़ों को यूज़ करते हैं उस तरीके से। तो इस तरीके से यूरोप में पहुंचा। और इंटरेस्टिंगली क्या हुआ कि उसके 2-4 साल के बाद ग्रीक्स भी ले गए सेब अपने इलाकों में। और आज से लगभग 2300 साल पहले, हम तो ये मानते हैं ना कि अंग्रेज़ों ने हम पर राज किया, अंग्रेज़ों ने पूरी दुनिया पर राज किया, लेकिन रोमन्स ने इंग्लैंड को कैप्चर किया था। तो सबसे पहले रोमन्स अपने देश से बाहर, मतलब यूरोप से बाहर इंग्लैंड में सेब के पौधे ले गए। तो जो सेब का जो इतिहास अगर हम माने इंग्लैंड में, तो वो लगभग 2300 साल पुराना है।
इंटरेस्टिंग लग रही है story? नहीं, अभी नहीं लग रही है। इंटरेस्टिंग तब लगेगी जब ये हिंदुस्तान की तरफ आएगी। अभी तो वर्ल्ड का है, वर्ल्ड से हमें कोई लेना देना नहीं है। तो उसके बाद धीरे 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 सेब फैलता गया। सेब कैसे फैला? खाने के लिए। फ्रेश टेबल वो नहीं था, खट्टा खट्टा सेब था।
Green apple.
हाँ, green apples थे। तो हिंदुस्तान में लेकिन बड़ी इंटरेस्टिंग बात यह है कि आज से लगभग 3000 साल पहले सबसे पहले जो ग्रीक्स थे उन्होंने ग्राफ्टिंग टेक्निक ईजाद करी। मतलब उन्होंने बताया दुनिया को जो उनके आसपास के थे कि अगर इसको ऐसे काटेंगे और ऐसे जोड़ेंगे तो ये पौधा दोबारा तैयार हो जाएगा। तो ये ग्रीक्स ने किया। 1600 में अमेरिका में सेब पहुंचा, और अमेरिका और मैक्सिको में, तो वहाँ के लोगों ने वहाँ का सेब शुरू किया। तो 1600 में जो सेब था वो अमेरिका और मैक्सिको में पहुंच गया। लेकिन जो भारत में सेब की कहानियां हैं, मतलब कहानियों के माध्यम से हमें पता चलता है कि 980 में एक रानी थी, रानी दीदा, Queen Diida, Kashmir में। तो जब वो बूढ़ी हुई तो उसको लगा कि उसके सक्सेसर्स कौन सक्सीड करेगा उसको। तो उसके जो भाई के बच्चे, अपने उनके कोई बच्चे नहीं थे, तो उन्होंने अपने फैमिली में जो उनका भाई था, भाई के दो चार लड़के थे प्रिंस, उन सबको बुलाया। और उस कहानी में ये पता चलता है कि उन सबको बुला के उसने कहा कि जो सबसे ज़्यादा मुझे सेब ला के देगा। और सेब क्योंकि वहाँ एक बास्केट में रखे थे, एक बहुत बड़ी बास्केट जिसको हम किल्टा बोलते हैं यहाँ पर, किल्टे टाइप की, उसमें रखे थे। और वहाँ से जो ला के सबसे ज़्यादा सेब देगा वही मेरा सक्सेसर होगा। तो सारे के सारे जो प्रिंस गए, उनके आपस में झड़प भी हुई, झगड़ा भी हुआ, थोड़ा सा स्नैचिंग हुई सेबों को लेकर। लेकिन एक राजकुमार था संग्राम, जो खड़ा रहा साइड में। तो वो जो झगड़ा कर रहे थे, जब भी सेब गिर रहा था तो वो उठा रहा था, उठाते उठाते लास्ट में जब वो सब रानी के पास आए तो सबके पास बराबर सेब थे। लेकिन सबको, किसी को चोट लगी हुई थी, किसी के पास जितने भी मैक्सिमम apple थे वो स्क्रैच हो गए थे, उनमें इंजर्ड हो गए थे।
तो रानी सब कुछ क्योंकि देख रही थी, तो उसको लगा कि सबसे ज़्यादा जो एलिजिबल कैंडिडेट है वो संग्राम है, जो कूल डाउन होकर बिल्कुल साइड में खड़ा रहा, जिसने कोई झगड़ा नहीं किया अपने भाइयों के साथ, और उसके पास जो सेब थे वो सबसे साफ सुथरे सेब थे। तो ये 980 के दशक में, यानी कि 1000 ईस्वी में सेब की कहानी आती है। हिंदुस्तान में जो मुग़ल थे, फिरोज शाह तुगलक, वो 1309 में था। तो जो हिस्ट्री बताती है वो ये बताती है कि 1309 में जब मुग़ल यहाँ पर आए और उनके जो रेसिपीज़ थी, फूड रेसिपीज़, उसमें सेब के भी कुछ चीज़ें थी। तो 1309 से लेकर जो मुग़ल यहाँ पर आए, उन्होंने कुछ सेब के पौधे लाए, और सेब के पौधे लाए, उनको क्लाइमेट का ज़्यादा आइडिया नहीं था कि कहाँ लग सकता है कहाँ नहीं लग सकता, तो पूरे दिल्ली में लगा दिए अपने, मतलब महल, अपना जो उनका महल ही बोलेंगे जो मुग़ल थे, तो उनके चारों तरफ उन्होंने बगीचे लगा दिए। तो उनमें बहुत कम सेब लगते थे, लेकिन लगते थे सेब। लेकिन एक हिस्ट्री में जो एक बहुत वैसा आता है, वो आता है 1628 से लेकर, जो पर्सियन कुछ, अगर आप इंटरनेट में भी तुम लोग देखोगे, इंटरनेट, क्योंकि देखो मैंने तो जो कुछ सीखा है वो गूगल से सीखा है, जो भी चीज़ मिले उसको गूगल में सर्च कर लो। तो 1628 में जब यहाँ पर शाहजहाँ था, ताजमहल किसने बनाया था? शाहजहाँ ने।
शाहजहां।
तो शाहजहाँ जब था, की जो किताब थी नुक्शाए शाहजहानी, उसमें दो रेसिपीज थी। जो एक डिश थी वो थी शीस रंगा सेब चाशनीदार, और जो दूसरी डिश थी वो थी शीश रंगा सेब नामकी, नामकी यानी कि नमकीन।
नमकीन।
तो एक मीठा सेब और एक सेब का मीठा और सेब का नमकीन। तो ये दो चीज़ें भी हिंदुस्तान में आ गई थी। अगर उनकी रेसिपीज़ में थी, इसका मतलब सेब आ गया था, इसका मतलब वो सेब ला रहे थे, इसका मतलब सेब लग रहा था यहाँ पर।
1628 से पहले।
तो 1628 में तो इस तरीके से सेब का यहाँ शुरुआत हुई। लेकिन जो असली आया वो आया 1850 में।
पर इसके रिकॉर्ड्स जो हैं हमारे पास बोलते हैं कि कुल्लू में शुरुआत हुई है।
हाँ, कोटगढ़ इसलिए फेमस है क्योंकि कोटगढ़ में रेड delicious apple की शुरुआत हुई, लाल सेब। हम लोग जो सेब को खाते हैं वो आंखों से खाते हैं, हम आंखों से देखते हैं, बाजार में जाते हैं, लाल सेब, बड़ा सेब, तब हम ऑर्डर करते हैं, दाग नहीं, हाँ, तो उस तरीके से हम खाते हैं।
जिसमें कोई दाग नहीं है, जो सबसे अच्छा है, पांच मुंह है उसके।
लोब्स, पांच मुंह मतलब लोब्स नीचे निकलते हैं। लेकिन असल में क्या हुआ कि 1810 के आसपास जो नेपाली थे हमारे गोरखा ने गढ़वाल और कुमाऊं में कब्जा कर लिया। और जब यहाँ कब्जा किया तो अंग्रेज़ गए और अंग्रेज़ों ने उसको 1815-16 में वॉर हुई, वहाँ पर भयंकर लड़ाई हुई। तो उन क्या हुआ कि वहाँ पर वो उन्होंने गोरखों को भगाया अंग्रेज़ों ने, और अंग्रेज़ों ने वहाँ पर हाँ इन्वेड किया और राज अपना शुरू किया। तो सबसे पहले जो 1850 में जब अंग्रेज चलते थे तो उनके साथ साथ मिशनरी भी चलते थे। तो एक थे मिस्टर अबॉट, मिशनरी थे जो, वो सेब के पौधे लेके आए। उनके साथ और भी मिशनरीज थे, उनकी वाइफ्स भी चलती थी, फैमिलीज भी चलती थी। उनको सेब का, रेसिपीज़ का मतलब सारा शौक था, तो वो वहाँ से बीज लेके चलते थे। और क्या हुआ कि 1850 में सबसे पहले वो कहाँ आए हिंदुस्तान में? uttarakhand के कुमाऊं के रामगढ़ इलाके में, रामगढ़, भवाली और नारतोला, तीन जगह है, मतलब जो हिस्ट्री में बताते हैं कि ये तीन जगह में 1850 में इन लोगों ने सेब लगाया। तो उसके लगभग 8-9 साल के बाद 1858 59 में, कुछ मज़ा आ रहा है कि नहीं, अच्छा लग रहा है? तो 1858-59 में जो सेब था वहाँ से विल्सन थे, एक मिस्टर विल्सन, वो सेब के पौधों को लेके हरसिल पहुंच गए। हरसिल यानी कि गंगोत्री, जो गंगोत्री हमारा आज का एक बहुत रिलीजियस जो चार धाम में एक माना जाता है, तो उससे पहले जो इलाका आता है हरसिल का इलाका आता है। तो विल्सन ने जो टिहरी के राजा थे, क्योंकि ये टिहरी के राजा के पास एरिया था, अंग्रेज़ों ने भगा दिए थे गोरखों को, तो दोबारा वो टिहरी के राजा से उन्होंने लीज पे, पट्टे पे ज़मीन ली और वहाँ ऑर्चर्ड लगाया। और जो ऑर्चर्ड लगाया तो लेकिन वो भी रेड डिलीशियस नहीं था, वो भी green apple था।
green apple.
तो उसके बाद 1860 में, 60 और 70 के दशक में फिर वही अंग्रेज Himachal में भी आए और वो उनमें भी फिर अंग्रेजी थे जो सेबों को लेके कुल्लू में उन्होंने सेटल किया। दोबारा वही लीज पे ली। मिशनरी थे, जो मिशनरी थे अंग्रेज़ों के साथ क्या चलता था, एक तो चलते थे अंग्रेज एडमिनिस्ट्रेटर्स, दूसरे चलते थे अंग्रेज जो एक्सपेंड करते थे अपने रिलीजन को। तो जो रिलीजन को एक्सपेंड करते थे वो धीरे धीरे लोगों को बेनिफिट भी देते थे, बेनिफिट भी देना उन्होंने, और साथ साथ सेब के बगीचे भी लगाने हैं। तो वो ग्रीन apple की जो शुरुआत हुई वो कुल्लू वैली से हुई है। तो सबसे इंटरेस्टिंग story अब शुरू होती है, और मैं दावे के साथ बोल सकता हूँ कि हिमाचल के बहुत से लोगों को इस बात का पता नहीं है जो अब मैं बताने वाला हूँ। और मैं क्या बताने वाला हूँ कि 1904 में 22 साल का एक लड़का, 1904 में 22 साल का एक लड़का जिसका नाम था Samuel Evan Stokes. वो ब्रिटिशर नहीं था, वो अमेरिकन था। वो अमेरिका से समुद्री जहाज से हिंदुस्तान आया और हिंदुस्तान आने के बाद उसने कहा कि मुझे कहीं ठंडे इलाके में चलना है। और ठंडे इलाके में कहाँ पहुंचा वो?
Shimla, Kotgarh.
नहीं, यही तो बात है, वो पहुंचा सबाठू।
Oh,
और सबाठू वो जगह है जहां से मेरी स्कूलिंग हुई है। तो 1904 में वो सबाठू पहुंचा, क्योंकि सबाठू में भी अंग्रेज थे सब लोग। तो वो यहाँ पर आया तो वैसे घूमने फिरने के लिए था, लेकिन यहाँ पर वो सोशल सर्विस में इन्वॉल्व हो गया। सबाठू में सोशल सर्विस, क्योंकि अब मैं जानता हूँ ना सबाठू के बारे में, आप लोग नहीं जानते। सबाठू में लेप्रसी का हॉस्पिटल है, सबाठू में ट्यूबरकुलोसिस का हॉस्पिटल भी था। तो जो लेप्रसी का हॉस्पिटल था, Samuel Evan Stokes वहां पर वॉलंटियरली काम करने लग गया 1904 में, 22 साल का लड़का।
नाइस
और वहां से अमेरिका से जो आया है तो अमेरिका में उनकी, मतलब इमेजिन करो आज से लगभग 120 साल पहले ही उनकी एलिवेटर की कंपनी थी, लिफ्ट जो बनाती थी कंपनी। जो Samuel Evan Stokes आया था, 22 साल का लड़का, जो उसके फादर थे, he was the most successful businessman of USA। और उनकी जो कंपनी का नाम था वो था Stokes and Parrish machines company.
machine.
आज भी है वो, अगर आप नेट में सर्च करोगे तो आज भी मिल जाएगा। तो उसके फादर ने जब उसको पता चला कि मेरे बेटा तो वॉलंटियर हो गए यहाँ पर, तो उन्होंने बड़ी कोशिश करी कि उसको वापस अमेरिका बुलाए, पर वो नहीं गया। अंग्रेज़ों को लगा कि ये भी गोरा है तो हमारे काम आएगा। तो 1905 में क्या हुआ कि भूकंप आया कांगड़ा में, जब कांगड़ा में भूकंप आया तो अंग्रेज़ों को एक ऐसा आदमी चाहिए था जो वहाँ जाके, जो उनका ट्रस्ट वर्दी हो मतलब। तो उन्होंने स्टोक्स को वहाँ भेजा कि वहाँ जाके पैसे डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, जो इस तरीके रिलीफ फंड्स हैं, मतलब रिलीफ फंड देने के लिए।
रिलीफ फंड से।
उसके बाद वो एक साल में वापस आ गया। अब अंग्रेज़ों को लगा कि हमने, अंग्रेज़ जब वहाँ काम कर रहे थे तो उसमें मिशनरी भी थे कुछ ब्रिटिशर्स, तो उनको लगा कि यार इसको अब कहीं और भेजते हैं। तो उसकी ड्यूटी लगी कहाँ? कोटगढ़। तो पहली बार Samuel Evan Stokes 80 miles यानी कि 120-30 किलोमीटर पैदल चलकर कोटगढ़ पहुंचा था 1907 में। 1907 में वो वहाँ रहा, उसने वहाँ पर काफ़ी प्रचार प्रसार ये सब कुछ किया। और कोटगढ़ में जब वो काम कर रहा था तो वहीं लोगों के साथ, लोकल लोगों के साथ इन्वॉल्व हुआ और धीरे धीरे करके इन्वॉल्व होते होते 1912 में उसने वहाँ मैरिज भी कर ली। 1912 में मैरिज की और फिर उनके अपने, तब तक वो स्टोक्स ही था, लेकिन धीरे धीरे 12 से लेकर 17 तक 5 साल के बाद उनकी अपनी फैमिली भी एनलार्ज हुई, बच्चे भी हुए। लेकिन अब इंटरेस्टिंग, क्योंकि मैं तो apple की कहानी सुना रहा हूँ, 1917 में उन्होंने अमेरिका में अपने फादर को कहा कि मुझे सेब चाहिए यहाँ पर, रेड डिलीशियस। उससे पहले पूरे वर्ल्ड में रेड डिलीशियस नहीं हो रहा था। उससे लगभग 50 साल पहले, 50-100 साल पहले, लगभग 1890 के आसपास, 1890 के आसपास रेड डिलीशियस आया। और रेड डिलीशियस कैसे आया? चैपमैन। चैपमैन को कोई नहीं जानता कि चैपमैन कौन है, लेकिन चैपमैन को जानते हैं जॉनी apple सीड के नाम से। तो जब इवान स्टोक्स ने अपने पेरेंट्स को कहा कि मुझे तो रेड डिलीशियस apple चाहिए, तो आज भी एक नर्सरी है यूएस में स्टार्क्स ब्रदर्स के नाम से। तो उस नर्सरी के ये मुझे लगता है कि सब लोगों को सुनने की ज़रूरत है इस बात को कि पहला जो रेड डिलीशियस apple हिंदुस्तान में आया था वो स्टार्क ब्रदर्स की नर्सरी से आया था। वो सीड ही आए थे, क्योंकि उस पर बहुत पता नहीं था कि पौधा कैसे आना है क्या आना, तो वो रेड डिलीशियस के सीड लाए थे और यहाँ पर आके उन्होंने रेड डिलीशियस के सीड लगाए और इस तरीके से रेड डिलीशियस सेब चला। और आज की डेट में 5 से 6 हज़ार करोड़ जीडीपी में, हिमाचल की जीडीपी में इसकी कंट्रीब्यूशन है। और पूरे हिंदुस्तान में रेड डिलीशियस को ही पसंद किया जाता है। तो सिर्फ वो सेब हिमाचल में ही नहीं, Kashmir में भी और uttarakhand में भी अब जो सेब लग रहा है वो रेड डिलीशियस ही लग रहा है मैक्सिमम। अब आने वाले में अब स्ट्रेन बहुत, मतलब और नई नई स्ट्रेन्स आ गई। वैसे तो अगर देखा जाए तो पूरे वर्ल्ड में लगभग 7,500 से 8,000 वैरायटीज़ हैं, लेकिन 100 वैरायटीज़ हैं जो अभी चल रही है, बाकी ये जर्म प्लाज्म के रूप में है।
वेरिएशन।
और 10 वैरायटीज़ ऐसी हैं जो पूरे वर्ल्ड का, जिसने 90% Apple प्रोडक्शन को कैप्चर करके रखा हुआ है। तो रेड डिलीशियस के बारे में एक समराइज्ड जो इवान स्टोक्स की कहानी जो हमने बताई है कि 1904 में वो सबाटू पहुंचा, 1907 में वो कोटगढ़ पहुंचा, 1912 में उन्होंने शादी की वहीं की कोटगढ़ की एक रहने वाली जो फर्स्ट जनरेशन की एक क्रिश्चियन थी उसके साथ, और उनके सात बच्चे हुए। और 1917 में उन्होंने फौज, जो आर्मी थी ब्रिटिश आर्मी, उसमें कुछ काम शुरू किया और उसमें रिक्रूटमेंट वगैरह की उन्होंने। और 1920 में वो गांधी जी के प्रभाव में आए और इन्फ्लुएंस में आने के बाद वो हल्के हल्के फ्रीडम मूवमेंट में शामिल होने लगे। इंडियन नेशनल कांग्रेस भी उन्होंने ज्वाइन की और वो पहले आदमी थे, पहले अमेरिकन थे जो इंडियन फ्रीडम मूवमेंट में 6 महीने के लिए जेल गए, और जेल भी कहाँ की? लाहौर की। उसके बाद 6 महीने के बाद वो वापस आए। फिर कोटगढ़ में उन्होंने अपना, क्योंकि जो 1917 में उन्होंने सेब के पौधे लगाए थे उनमें फल आने शुरू हो गए थे 5-7 साल के बाद। तो इस तरीके से रेड डिलीशियस धीरे धीरे ग्रो करने लगा और वहाँ रहते हुए वो हिंदू कल्चर से भी बहुत प्रभावित हुए और 1932 में उन्होंने हिंदू धर्म को अपना लिया और Samuel Evan Stokes जो था वो Satyanand stokes में कन्वर्ट हो गए। तो ये उनकी एक कहानी है कि वो Samuel Evan Stokes से Satyanand stokes कैसे बने। अगर आपको ये कहानी जो हमने सेब की कहानी बताई अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे ज़रूर लाइक कीजिए, इसको सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में हम सेब से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें आपको बताने वाले हैं। जैसे अगले एपिसोड में आपको बताएंगे रूट स्टॉक की कहानी, रूट स्टॉक की शुरुआत कैसे हुई और कैसे कैसे ये आज की डेट में कहाँ तक पहुँचा है, फिर इसकी मल्टीप्लिकेशन कैसे होती है, ग्राफ्टिंग टेक्निक्स क्या हैं डिफरेंट, सेब की प्रूनिंग कैसे होती है, कौन कौन से डिफरेंट सिस्टम्स हैं जिसके तहत आप पौधे लगा सकते हैं, हाई डेंसिटी क्या है, लो डेंसिटी क्या है, मिड डेंसिटी क्या है। तो ये सारी चीज़ें हम आने वाले टाइम सीरियल में आपको बताने वाले हैं। Thank you.